लेकिन चलिए शिरुवात सबसे पहले करते हैं एशियाई बाजारों से जो संकेश मिल रहे हैं उससे और काफी स्ट्रॉंग इस वक्त जो क्यूज हैं वो दिखाई दे रहे हैं एक्स जेक्स निफ्टी देखिए 18,000 के पार दिखाई दे रहा है 108 अंग उपर है इसके अलावा हॉंग कॉंग कोंग के बाजारों में भी देखिए करीब 2% से जादा की तेजी है निकए के बाजार शांगाय के बाजार भी अच्छी मजबूती के साथ कारूबार कर रहे हैं तो फिलाल इशाय बाजारों की शुरुआत तो काफी अच्छी नज़र आ रही है लेकिन क्वीकली इक बार समझ लेते हैं कि ग्लोबल मार्केट से संकेत आज कैसे दिखाई दे रहे हैं फेट की बैठर भी आजसे शुरू हो चुकी उसके पहले किस तरह का रियाक्शन ती रात हमने देखा तमाम इंडेक्स में बिखवाली का दबाव देखने को मिला फेड की जो बैठर के उससे ठीक पहले कॉश्यसनेस बिल्ट होते हुए दिखी और डाव नास्डाक और S&P में बिखवाली के साथ ही अल्मूस्स 128 पॉइंट्स की डाउन ट्रेंड हमने जो कि हम आपको लगातार बता भी रहे हैं तो October महीने में sentiments जो हैं वो पिछले कई सालों में सबसे बहतर इस October के महीने में देखने को मिले हैं और आपको बता दे कि October के महीने में in itself almost 15% की uptick down ने दिखाई है विच मेक्स इट बिक पॉजिटिव हाला कि बीती रात हमने देखा American Markets का मूड माहौल जो हो इसमें कमजोरी जरूर देखने को मिली हाथ से US Fed की जो बैठक होने वाली है anticipation यही है जानकारों का यह मानना ही कि 75 basis points की बढ़ात यहां पर हो सकती है और इसे digest जरूर किया है लेक गाई को लेकर वो क्या कुछ कहते है इस पर नजर रखनी होगी यूरो जोन में महंगाई दर जो है 10.7% के record तर पर देखने को मिली है GDP के आंकडे जो है 0.2% की बढ़ात यहां पर दिखा रहे है अनुमान के मताबिक रहे लेकिन बावजूद इसके हमने देखा European Markets जो है उ देखने को मिली है oil prices की तरफ अगर आप रुक करेंगे फेड बैठक से पहले हम देख रहे है oil prices का trend जो है dollar index जो है उसमें एक impact आता हुआ almost 111 के levels पर dollar index आप देख पाएंगे US 10-year bond deal 4% के उपर है और bullion market में दबाव देखने को मिला है एक महिने में सोना जो है करीब 1.5% की गिरावट दिखा चुका है US में उत्पादन बढ़ने और चीन में कमजोर मांग के चलते कच्छे तेल में जो है कमजोरी इस वक्त आप देख पाएंगे Brent crude almost 94 dollar a barrel के आसपास trade करता हुआ Cryptocurrency की अगर बात करें Bitcoin marginally downtrend दिखाये 2500 dollar के levels दिखाते हुए dollar index में एक struggle है और US 10-year bond deal जो है almost 4% so यहाँ पर एक uptick है जो की लगातर बढ़ती दिख रही है तो इस पर नजर रखनी होगी all in all मिले जुले संकीत कहने चाहिए क्योंकि अमेरी की बाजर में गिरावट रही यह शाई बाजर की positive शुरुआत है ठीक है तो मिले जुले संकीत इस वक्त दिखाई दे रहे है ग्लोबल मार्केट से और नजर है FED की बैठक पर जो की आज से शुडू हो चुकी और FED Chairman की तरफ से क्या बयान आते हैं इस पर भी हमाई नजर रहेगे और उसके पहले हम देख रहे हैं कि US 10-year yields अपने उप्री स्थर पर है सोने में कमजोरी है, डॉलर इंडेक्स में भी इस वक्तीजी देखने को मिल रही है तो फिला इस तरह का कारोबार है, अब देखना होगा कि FED का outcome क्या होता है उसके बाद Global Bazaar उस पर और दुनिया भर के Bazaar उस पर react करते होई नजर आएंगे अब शरत भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, वो आपको बताएंगे कि नतीजे और खबरों वाले शेर्स कौन-कौन से हैं लेकिन शरत पर जाने से पहले एक बार आपको मार्केट में रणनी थी क्या होनी चाहिए यह भी बता देते हैं कि सरस्थागत निवेशकों के आकड़े कैसे थे और FIS और DIS के आकड़ों पर अगर हम नजर डालेंगे तो इस बद हम देख रहे हैं कि FIS की तरफ से कल हमने देखा कि कैश मार्केट में 4,178 करोड की खरिदारी FIS कैश मार्केट में करके गए अगर DIS की बात करेंगे तो उनकी तरफ से बिकवाली हुई है करीब 1107 करोड की इंडेक्स फ्यूचर में जो आकड़ा है वो भी खरिदारी का है 1553 करोड का और इंडेक्स आप्शन में 1107 करोड की बिकवाली हुई है FIS की तरफ से लेकिन ये जो खरिदारी का ट्रेंड है देखिए वो लगातार जारी है 27 अक्टूबर से ये लगातार तिसरा दिन है जब हम देख रहे हैं कि खरिदारी का आकड़ा निकल करा रहा है और कल काफी बड़ा आकड़ा था ये 4178 करोड का आकड़ा कल FIS की तरफ से देखने को म लेकिन काफी एहम दिन, काफी एहम हफता ये पूरा दहने वाला है भारतिय बाजारों के लिए ऐसे में क्या रणिक्ति अपनाने चाहिए अठाजा के लेवल तो पार करतो हुए हम नजारा आए कितना टिके रहेंगे, कितना टिकाओं है ये लेवल्स अगर हम लोग देखेंगे निफ्टी का 17960 एक इंपॉर्टन सपोर्ट है और उपर में 18160 से लेकि 186160 एक इंपॉर्टन का डिस्तन से अगर मार्केट वहाँ पे जाता है तो प्रॉफिट बुकिंग की तरह ही देखना चाहिए क्योंकि आने वाला जो वीग है, काफी इवेंट है, मतलब बहुत सार इवेंट है तो इवेंट के पहले हमें क्या होना चाहिए, तरह होना चाहिए, दोनों साइट प्रेंड के आपके मौके मिल, आपको देखने को मिल सकते हैं 17960 अगर ब्रिक डाउन होता है तो हम लोग फिर से नीचे में 17770 से लेकि 17660 ये लेवल देख सकते हैं अभी के लिए उपर का जो दौर है 18660, वो मेरे लिसाब से एक रिजावटी का दौर हो सकता है ओके ठीक है, तो ये राए डिफ्टी पर आपको दे दी गई है, सपोर्ट और एहम रिजिस्टेंस लेवल क्या है इस वर्ट बाजार के लिए ये आपको बताए मिदलिश, इसके अलावा, कौन-कौन से शेर्ज आपको इस वर्ट अच्छे लग रहे हैं ट्रेट करने के लिए हाथ से? इसके अलावा, निफ्टी के लिए जो इंपोर्टन सपोर्ट लेवल आज बता रहे हैं, 17,960, जब तक इसके उपर है, तब तक आप अपनी जो लॉंग पोजीशन है, बाफ कीजिएगा, आपनी जो लॉंग पोजीशन है, वो आगे भी कंटीनिउ कर सकते हैं, ये राया आपको बाजार में दे दी गई है, लेकिन अच्छे